हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
Risk हमेशा उतना ही लेना चाहिए जितना हम अफोर्ड कर सकते हैं। आपको याद होगा आलोक इंडस्ट्री कंपनी का Share फाइव रुपीज़ से सिक्सटी वन पर आया और फिर लगातार गिरता हुआ लास्ट एट मंथ से ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव के बीच ही ट्रेड करता दिखा। सुजलॉन कंपनी Share में मैंने आपको बोला था कि सिर्फ एक पॉजिटिव न्यूज़ से हमें लेवल्स चेंज होते दिखाई देंगे और लास्ट वीक हमें Share में काफ़ी अच्छे लेवल्स देखने को भी मिले सिर्फ एक न्यूज़ के कारण। Ruchi Soya का Share भी 14 से 1500 तक पहुंच गया था। ऐसा ही कुछ Orchid Pharma में भी हमें देखने को मिला, जहां Share 18 से बढ़कर 2680 तक पहुंच गया था और अब लगातार डाउन की तरफ है। इन सभी शेयर्स को लेकर सबका ओपिनियन अलग हो सकता है, एकदम से तेजी और फिर लगातार गिरावट। ऐसे स्टॉक्स में Risk काफ़ी ज़्यादा होता है। एग्जाम्पल के तौर पर कल को सोचो कुछ ऐसी न्यूज़ आ जाए कि आलोक इंडस्ट्री को थाउजेंड करोड़ का ऑर्डर मिला, ये न्यूज़ पक्का Share के लेवल को काफ़ी बढ़ा देगी। दूसरी ओर मानो नेगेटिव न्यूज़ आ जाए तो फिर Share प्राइस डाउन जा सकता है। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, इन तीनों स्टॉक्स के फाइनेंशियल्स को जब आप एनालाइज करेंगे तो सोचने पर पक्का मजबूर होंगे। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न को जरूर चेकआउट करना। हम आलोक इंडस्ट्री की बात करें तो इसमें रिलायंस इंडस्ट्री एक बड़े प्रमोटर के तौर पर उभर कर आती है और कंपनी को लिक्विडेशन प्रोसेस से बचाने में कहीं ना कहीं आरआईएल को ही क्रेडिट जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स इसमें उस टाइम पर फंस कर रह गए थे। फाइनेंशियल्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर चेक कर सकते हैं। एक लाइन में ही आपको बताना चाहता हूँ, लॉस में एग्जिट होना सेंस बनती नहीं। जब तक आरआईएल प्रमोटर कंपनी के साथ है हम फ्यूचर में उम्मीद कर सकते हैं और हमारा कॉन्फिडेंस भी बना रहना चाहिए। ये सिर्फ मैं एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स के लिए बोल रहा हूँ, बाकी वीडियो को बेफालतू में बढ़ा करके टाइम पास करने से कोई फ़ायदा नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.